हाय एवरीवन, मैं प्रियंका और आपका स्वागत है होम एंड मच मोर में। आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ आइकिया के Home Decor items. ये सारे वैसे अमेजोन से हैं, ये सेम आपको आइकिया पे भी मिल जाएंगे। बाय the way, ये वीडियो आइकिया से बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला है ये आर्टिफिशियल हाउस बैम्बू प्लांट। तो ये एक ब्लैक कलर के पॉट में है and let me tell you, मैंने काफ़ी सारे आर्टिफिशियल प्लांट्स लिए हैं, हमारे घर में ऑलरेडी है, तो इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। मैं भी बोल रही हूँ क्योंकि हमने भी काफ़ी देख के लिए थे और जब हमने ख़रीदे थे उस वक्त हमें काफ़ी ऐसे भी नज़र आए थे जो बहुत ही देखने पर ही प्लास्टिक की वाली फीलिंग आ रही थी, दिख रहा था कि ये बहुत ज़्यादा नकली है और बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं थे। और ये वाला जो है आइकिया वाला, एक चीज़ मुझे डिफरेंट लगी, जो अंदर बेस है जिसमें पूरे पत्ते सिक्योर किए गए हैं, ये ज़्यादा ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा स्टर्डी है और कुछ अलग ही मटीरियल है। वज़न भी इसका अच्छा है, मतलब वेट है इसमें, ऐसे ही धक्का लग गया और आपका प्लांट गिर गया ऐसा नहीं होगा। सेकंड है ये वाला, ये है वीट ग्रास का artificial plant. Same pack of two नहीं है ये, इंडिविजुअली अलग अलग मैंने लिए हैं, बट इसका जो वास है सिमिलर है, बट ओवरऑल ये पहले वाले से थोड़ा सा छोटा है। इसकी भी क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत आपको वो फेक वाली फीलिंग नहीं आएगी, काफ़ी क्लोज है रियल के और बहुत ही अच्छा है। एंड ये दोनों प्लांट्स वॉशेबल भी हैं, मतलब अगर इन पर धूल बैठ गई तो इन्हें धोया भी जा सकता है। आप इन आर्टिफिशियल प्लांटर्स को अपने लिविंग रूम में, किचन में, बेडरूम में, पैसेज में, कहीं पर भी आप इन्हें एज शो पीस रख सकते हैं। बस मेरा सजेशन है कि इन्हें डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें, मतलब सिर्फ ये आइकिया वाले ही नहीं, कोई भी अगर आपके पास हो, क्योंकि वो धीरे धीरे फिर डिस्कलर हो जाते हैं और आखिर में प्लास्टिक ही है ना, धूप में ब्रिटल हो सकता है। नेक्स्ट है नैपकिन होल्डर या फिर टिश्यू पेपर होल्डर। बहुत ही ब्यूटीफुल है और हाँ, ये प्लास्टिक नहीं है, ये 100% मेटल है। काफ़ी वज़न है इसमें, मेटल का है और वाइट पेंटेड है। पेंट की क्वालिटी भी अच्छी है, काफ़ी अच्छे से ये पेंट चिपका हुआ है। और नीचे देखिए ब्लैक कलर के 4 पैड्स दिए गए ताकि ये डायरेक्टली आपके सरफेस पे ना लगे और अच्छी इसकी ग्रिप बनी रहे। इसे आप अपने डाइनिंग टेबल पर यूज़ कर सकते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि इसकी जो दो लेफ्ट और राइट ओपन साइड्स है, वहाँ पर अगर कुछ फैंसी सा थ्रेड बांध दिया और इसे as makeup brush holder use किया तब भी ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। बाय the way, tissues अगर ज़्यादा है तो ये थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, आप इसे एक्सपैंड भी कर सकते हैं। काफ़ी हैवी है ये, मजबूत भी है और हाँ, साथ में ब्यूटीफुल तो है ही।
नेक्स्ट है ये बुके, बहुत ही अच्छा है। मतलब बहुत सारे आर्टिफिशियल प्लांट्स और फ्लावर्स मिलते हैं, ऑनलाइन मिलते हैं, शॉप्स में मिलते हैं और कुछ कॉमन टाइप के हैं जो हर जगह मिलते हैं, पर ये वाला बुके जो है मुझे बहुत अच्छा लगा। पहली बात तो ये बुके है, यानी इसमें दो टाइप के फूल हैं, अलग टाइप के पत्ते हैं, तो ओवरऑल जैसा एक बुके नज़र आता है वैसा ये दिखता है। मतलब आपको अलग अलग से फ्लावर्स खरीद के खुद कुछ बनाना नहीं पड़ेगा। दूसरी बात कि ये बहुत ही खूबसूरत है और क्वालिटी भी अच्छी है, मतलब आपको एकदम धागे धागे निकल रहे हैं फूलों में से, पत्तों में से, ऐसा नहीं लगेगा। और काफ़ी अच्छा प्लेजेंट सा पिंक का शेड है और साथ में वाइट भी है। पिंक भी देखिए यूनिफॉर्म नहीं है, कहीं पे हल्का है कहीं पर डार्क है, तो इस तरह की शेडिंग भी है। नेक्स्ट है ये कैंडल होल्डर। इसमें कैंडल जलाई जा सकती है, दिया जलाया जा सकता है, या फिर अगर आपके पास जो बैटरीज वाली कैंडल्स आती है ना, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये भी मेटल का है, पेंटेड है, काफ़ी अच्छे क्वालिटी का इसके ऊपर पेंट है और एक हैंडल भी दिया गया है, तो वज़न भी इसका अच्छा है। इसमें अगर आप कैंडल भी ना रखें तो भी ये काफ़ी अच्छा नज़र आएगा एज डेकोर आइटम। और नीचे देखिए एक एलिवेशन है, यानी सतह से ये ऊपर उठा रहेगा, तो आपका जो दिया है उसकी गर्मी से आपका सरफेस भी ख़राब नहीं होगा। ये चीज़ मैंने नोटिस की, मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे इसमें ऐसा नहीं होता है और फिर मैं उसके नीचे सिलिकॉन या फिर कुछ तो एक रखती हूँ चीज़, ताकि डायरेक्टली सरफेस पे गर्मी ना पहुँच जाए दिए की या फिर कैंडल की। नेक्स्ट है काफ़ी यूनिक सी फ़ोटो फ्रेम्स। मैंने इसमें फ़ोटो डाली है, इसके फ्रंट एंड बैक दोनों साइड में फ़ोटोज़ लगाई जा सकती है। आप मिरर में पीछे रिफ्लेक्शन देख ही सकते हैं। फ़ोटो के अलावा आप इसमें मैसेज भी लिख सकते हैं, मतलब आप एक रेक्टेंगल कट कर लीजिए, फॉर एग्जांपल ब्लैक पेपर का, उस पर डालिए अपना मैसेज और उसे इस जगह से अंदर इंसर्ट कर दीजिए, तो आपका बहुत ही सुंदर डिस्प्ले रेडी हो जाएगा। अगर आप पार्टी थ्रो कर रहे हैं, आपको कोई मैसेज लिखना है तो अपने डाइनिंग टेबल पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं, या फिर जहाँ पर भी आप बर्थडे पार्टी अरेंज कर रहे हैं, तो फोटोज़ के अलावा मैसेजेस के लिए भी ये बहुत ही अच्छा रहेगा। फर्स्ट यूज़ से पहले जो ये एक्रेलिक शीट्स दी गई है, इनके ऊपर ये पतली सी फिल्म है, उसे निकालना ना भूलें, उसके बाद ये एकदम क्लियर हो जाएंगी। तो दो ऐसी पतली शीट्स हैं एक फ्रेम के अंदर, और इन दो शीट्स के बीच में आप अपनी फ़ोटोज़ या फिर आपका जो मैसेज है वो डाल सकते हैं। ये दोनों फ्रेम्स प्लास्टिक की है, बट इनकी क्वालिटी और फिनिशिंग जो एजेस वगैरह है काफ़ी अच्छी है। मुझे ये प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। एंड हाँ, आप अपनी फ़ोटोज़, अपने मैसेज दोनों साइड से डाल सकते हैं। आपको आज के वीडियो में दिखाए गए सारे प्रोडक्ट की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। नेक्स्ट है ये बहुत ही सुंदर वाटर वाली कैन, मतलब जो पौधों को पानी देते हैं उसकी जो कैन्स आती है उनमें से ये एक टाइप की कैन है, पर देखिए बहुत ही सुंदर है। ये पूरी की पूरी मेटल की है, मतलब ये प्लास्टिक की नहीं बनी हुई है।
इसमें बस पानी भरना है और जब आप पानी देना चाहें पौधों को तो इस तरह से पानी आप दे सकते हैं। जिस समय आप इसका यूज़ ना कर रहे हो तो अगर आप अपने गार्डन में रख देते हैं, अपनी बालकनी में रख देते हैं, तब वहाँ पर रखा हुआ भी ये बहुत सुंदर लगेगा। अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको ये चीज़ें देखने में मज़ा आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और Home 'n' Much More को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।